सभी भाइयों को नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय गौ माता। मैं aravali dairy farm, Kishangarh, जिला अजमेर, राजस्थान से Aamir pathan मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही शानदार गौ माता, फर्स्ट lactation में, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छी गाय की बेटी है ये। बहुत ही शानदार गाय की बेटी है। आंखों में जो पानी आ रहा है वो आप देख सकते हैं, प्योरिटी की निशानी, आंखों में पानी और कानों की घुंडियाँ, घुमावदार कान, छोटा सा सींग। और इसका फादर है हमारे यहाँ का फेमस नंदी बूढ़ा, जो अब इस दुनिया में नहीं रहा। उस फेमस नंदी की ये बच्ची है। फर्स्ट lactation में कम से कम, कम से कम, कम से कम 16 लीटर पर डे की मिल्किंग में रहेगी। 20 से 22 लीटर पर डे मिल्किंग की इसकी मदर थी। इसकी मदर मेरे यहीं से सेल हुई है। बहुत ही शानदार गाय की बेटी थी और मैं इसको बचपन में ही ले रहा था। ये उस टाइम में उन्होंने दी नहीं, अब इसकी डिलीवरी हो गई है। और इसके जैसे इसका फादर के लाल होठ थे, लाल सींग थे, वैसे इस गाय के भी हैं, ठीक है ना। इस गाय के भी लाल लाल सींग हैं अपने फादर की तरह। खड़ी कर, ये देखो आप, फर्स्ट lactation में आज ही डिलीवरी हुई है गौ माता की। बहुत ही शानदार गाय है। फर्स्ट lactation के अंदर भारी गलकंबल है और बहुत टॉप की अडर क्वालिटी है। देखो आप इसका खड़ा होने का ढंग, थन और थनों में जो गैप है वो आप देख सकते हैं। टॉप क्वालिटी की अडर है, टॉप क्वालिटी की। ज़मीन पर टच करती हुई पूंछ है, ठीक है। पीछे से पुट्ठा मजबूत है। बहुत ही खूबसूरत गौमाता है और हाई मिल्किंग के अंदर रहेगी। फर्स्ट lactation में हाई मिल्किंग कैपेसिटी रहेगी। आज ही डिलीवरी हुई है। जर गिरेगी,
हाँ है जर।
और मैं इसकी जर भी दिखाता हूँ आप लोगों को। और मतलब प्योरिटी कलर, जिस कलर की डिमांड है मार्केट में, चारों थनों में गैप, टॉप की एडर क्वालिटी, सारे सिस्टम बहुत सुंदर है इस गाय के।
देख सकते हैं आप, देखो एडर की क्वालिटी देखो आप, पीछे तक नाव की तरह। ये बूढ़े की पहचान है, बूढ़े की जो भी औलाद होती है लल्ला। ये देखो, ये इसकी जर है, नीचे पटक, पूरी गिर गई।
आगे तो उठ जा थोड़ी।
प्रेजेंटा पटक दे, नीचे पटक दे। ये जर है इसकी और जर गिर चुकी है। फर्स्ट lactation में डिलीवरी हुआ है। बहुत ही खूबसूरत गाय है। फादर का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। मदर इसकी बहुत शानदार थी। इसकी मदर भी मैंने सेल की है। बहुत टॉप क्वालिटी की मदर थी इसकी, ठीक है। और ये उस नंदी की बेटी है जिसमें कोई कमी आ ही नहीं सकती, ठीक है। इसके फादर का रिकॉर्ड रहा है कि आज तक हल्की गाय के ऊपर भी शानदार रिजल्ट प्योरिटी देने का। कान, प्योरिटी, खड़े होने का स्ट्रक्चर, हाइट सब एक नंबर है। देखो आप, गलकंबल, नाभि, एक एक करेक्टर्स के अंदर खूबसूरत गाय है ये। थन भी बहुत प्यारे थन है, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। देखो, इसको लेने में तो बहुत सारे जने गए थे, पर बजट इत, इसका इतना हेवी था कि सब लोग सुन सुन के आए। कम से कम मेरे यहाँ के लोकल कम से कम छः व्यापारी इसको लेने गए थे और सभी इसका बजट सुन सुन के वापस आ गए थे, ठीक है। और ये बूढ़े की बेटी थी तो इसका बजट जो मैं दे सकता था वो कोई और नहीं दे सकता था, ठीक है। तो एक हाई बजट दे के मैंने इसको परचेज़ किया है इसके फादर की वजह से। और फिर सबसे बड़ी बात कि इसकी मदर मेरे पास थी तो मेरे मेरे को इसका पूरा रिकॉर्ड ध्यान था। मैं इसके इसके क्या मेरे को मदर का रिकॉर्ड ध्यान था कि इसकी माँ ने कितना दूध दिया हुआ है। फादर को तो देख के सब जने दिमाग लगा सकते थे, पर इसकी मदर का रिकॉर्ड मेरे पास था क्योंकि मैंने इसकी माँ को परचेज़ किया था, मैंने इसकी माँ को सेल किया था। इसलिए सभी व्यापारियों के हाथ खाली रहे और ये एंड में मेरे पास आई, ठीक है ना। इसका कारण यही था कि उसका जो मालिक था उसका सामने वाले का मांगने का बजट ही ज़्यादा था और हर आदमी उसको उठा नहीं पा रहा था, अपनी मजदूरी नहीं निकाल पा रहा था, क्योंकि घर रखने वाला लेके जाता है, इसको तो लिया था, उस मालिक से भी लेके आया था, पर व्यापारी अपने दो चार पाँच हज़ार की मजदूरी निकालते हैं तो वो उनकी निकल नहीं पा रही थी, ठीक है।
तो इसलिए ये मेरे पास आई और इसकी मदर मैंने सेल की है, इसके फादर की बहुत सारी बेटियां मैंने लाला के सेल की है, ठीक है ना। फर्स्ट lactation है और ये चाहे आपको एडर अभी वीडियो के माध्यम से कम लग रही होगी, पर ये इसी एडर के अंदर इतना मिल्क कैपेसिटी सौ परसेंट श्योर करेगी, क्योंकि इस घर से मैं पहले भी गाय लेकर आ चुका हूँ। कभी भी दूध रिकॉर्ड के अंदर इस घर की गायें कम नहीं निकली है। और ये बूढ़े की बेटी है, तो बूढ़े को हम पूरा राजस्थान याद करते हैं, आज भी याद करते हैं। बड़ा फेमस बूढ़ा बुल था, जो ताम्र कपिला बुल था बूढ़ा, उसकी ये बेटी है और उसने बहुत ही टॉप टॉप की गायें हम लोगों को दी, अजमेर ज़िले वालों को और सभी किसानों को, व्यापारियों को बड़ा ही उसने नाम किया। जिसका पास था उस मालिक का भी उसने बड़ा नाम किया था। और इसका जो पेडिग्री रिकॉर्ड है गाय का, वो बहुत खूबसूरत और शानदार रिकॉर्ड है। और इसके नीचे जो है वो मेल काफ है, फीमेल काफ होती तो ये बहुत ही ज़्यादा कीमत के अंदर बिकती, बट इसके मेल काफ होने की वजह से इसकी रेट जो कम हुई है वो मैं कम करके बताऊंगा। फिर आप मेरे को फ़ोन के ऊपर ये ज़रूर ये ना बोलें कि भैया नीचे मेल काफ है आप रेट कम करो। मैं ऑलरेडी आप लोगों को दिख रहा है मुझे कि इसके नीचे मेल काफ हुआ है तो रेट कम करनी पड़ेगी, तो मैं रेट कम करके ही आपसे प्राइस मांगूंगा। उसके लिए आप मुझे बार बार याद ना दिलाएं। और ऑल ओवर इंडिया का ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। चौदह रुपये किलोमीटर जाने का, चौदह रुपये किलोमीटर आने का, आने जाने का टोल टैक्स, चाहे आप एक गाय मंगाते हो चाहे दो गाय मंगाते हो। मैं राजस्थान के अजमेर जिला मैं राजस्थान के अजमेर जिला Kishangarh से हूँ और जो मेरी लोकेशन है वो बाजेड़ा बालाजी का मंदिर, अराई रोड, जोगियों का नाडा, जो कि आपको Kishangarh से चार से पाँच किलोमीटर की दूरी पे है। और हाईवे से मेरी जो फार्म की दूरी है वो मात्र एक किलोमीटर है। नेशनल हाईवे जो उदयपुर और जयपुर जो हाईवे है, भीलवाड़ा जयपुर हाईवे है, हाईवे से सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी है मात्र। बाजाड़ा बाजेड़ा बालाजी गौशाला, बाजेड़ा बालाजी गौशाला के बिल्कुल पास में है मेरी गौशाला। और आप अपनी लोकेशन भेज सकते हो तो मैं आपको किलोमीटर की दूरी बता दूंगा। चौदह रुपये किलोमीटर जाने का, चौदह रुपये किलोमीटर आने का, आने जाने का टोल टैक्स। और आप मेरे वीडियो को देख देख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें। और आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप लोग वीडियो ज़रूर देखते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो और सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, उसमें कोई पैसा नहीं लगता और आपको ऐसी ही गौ माता आगे देखने को मिलती रहेगी। तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लें। हो सकता है ये आपके बजट में ना हो तो आपके बजट वाली गाय आ जाए, ठीक है ना। हो सकता है ये आपके बजट की हो, ठीक है ना। तो चैनल आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं, बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना, और घंटी वाले बटन को दबा लें जो आने वाले गौ माता की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और रेगुलर अपने चैनल पे ऐसी ही गौ माता की वीडियो आपको देखने को मिलते रहेंगे। तो धन्यवाद आप सभी का। आप लोगों ने देखा टाइटल के ऊपर मेरे मोबाइल नंबर दिए हुए हैं, आप वहां से स्क्रीनशॉट लेके मेरे व्हाट्सअप नंबर है उस पर आप स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं। प्राइस और डिटेल मैं आपके व्हाट्सअप पे डाल दूंगा यदि आप स्क्रीनशॉट भेजोगे, ठीक है। और वैसे इसकी पहचान है बूढ़े बुल की बेटी है, तो आप लोग वो भी बता सकते हो, स्क्रीनशॉट भी भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन बूढ़े की मेरी और भी बेटियां डली हुई है, तो आप बोलना कबरी वाली फर्स्ट lactation जिसके नीचे मेल काफ हुआ है।